नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। कार्तिकेय के दर्शन बाल रूप में ही क्यों होते हैं, आइए जानते हैं ये रोचक कथा। दोस्तों, कार्तिकेय के दर्शन बाल रूप में होते हैं। कार्तिकेय देवों के सेनापति हैं। वह मोर पर सवारी करते हैं। प्रतिष्ठा, विजय, व्यवस्था तथा अनुशासन इनकी कृपा से प्राप्त होते हैं। इनका बल अतुलनीय है। कार्तिकेय का पालन पोषण बाल्यकाल में कृतिकाओं ने किया था, इसी कारण का नाम कार्तिकेय पड़ा। कृतिकाओं को माता का स्थान दिया गया है। स्कंद पुराण सभी पुराणों में सबसे अधिक विशाल है। इसमें भगवान शिव की महिमा का बखान किया गया है। कार्तिकेय के बाल रूप में रहने के पीछे एक कथा प्रचलित है। कहते हैं कि यह एक सांप के कारण हुआ। एक बार भगवान शिव जी और पार्वती जी एक खेल खेलते हैं, जिनमें भगवान शिव अपना सब कुछ हार जाते हैं और इस हार के पश्चात वह गंगा जी के किनारे चले जाते हैं। कैलाश पर भगवान शिव को न पाकर कार्तिकेय को चिंता होती है। पूछने पर माता पार्वती उन्हें सब बता देती है। घटनाक्रम जानकर कार्तिकेय शिव जी के पास जाते हैं और उन्हें वापस लौटने की प्रार्थना करते हैं। शिव जी कहते हैं कि यदि उनकी हारी हुई वस्तुएं वापस मिल जाए तभी वे कैलाश लौट सकते हैं। कार्तिकेय कैलाश जाकर माता पार्वती से खेल में भगवान शिव की सारी वस्तुएं पुनः जीत लेते हैं और, और भगवान शिव को लौटा देते हैं। इधर पार्वती जी भी शिव जी के चले जाने से चिंतित होती है। जब गणेश जी को माता के उदास होने का कारण पता चलता है तो वो तो वे शिव जी के पास जाकर उनकी व्यथा कहते हैं। शिव पुनः पार्वती जी से खेलने की इच्छा व्यक्त करते हैं और इस बार खेल में भगवान शिव जीतने लगते हैं। गणेश जी जब ध्यानपूर्वक सारा खेल देखते हैं तो उन्हें पता चलता है कि यह सब भगवान विष्णु की माया से हो रहा है। तब वो ये सारा रहस्य उन वे अपनी माता पार्वती को बताते हैं। तब पार्वती जी क्रोध में आकर शिव जी को श्राप दे देती है तथा कार्तिकेय जी को भी सदा बालक रूप में रहने का श्राप मिलता है। तब से कार्तिकेय बाल अवस्था में ही रहते हैं। तो दोस्तों, इसी प्रकार और भी रोचक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब करें। हमारे चैनल में विजिट करने के लिए धन्यवाद।